हेलो एवरीवन, आज हम लोग बात करने वाले हैं gate 2021 में जो अपीयर होने वाले लोग हैं उनके तीन महीने से भी कम समय अब बच गया है और उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने जिनके बहुत सारे सब्जेक्ट्स कंप्लीट हो गए होंगे और वो रिवीजन करने की सोच रहे होंगे या एक revision strategy बनाने की सोच रहे होंगे और बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे कि कैसे रिवीजन प्लान करें ताकि सारे के सारे सब्जेक्ट्स हमारे कवर हो जाए विद इन टाइम लिमिट्स और मैक्सिमम स्कोर कर सके हम अपने gate एग्जामिनेशन में। तो आज हम लोग उसी की चर्चा करेंगे इस शॉर्ट वीडियो में। मेरा नाम मयंक है और मैंने Ongc में काम किया है। आ, मेरी gate में ऑल इंडिया रैंक चार और दो सौ छत्तीस mechanical में gate 2019 में रैंक आई थी। तो चलिए शुरू करते हैं। How to revise our subject, how to make a plan to revise our subject. उसमें तो सबसे पहले जिन लोगों को, जिन लोगों की सब्जेक्ट्स मैक्सिमम ख़त्म हो चुके हैं, 80-90% सब्जेक्ट उन्होंने कर लिया है, कहीं से भी कर लिया, ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं से भी कर लिया है, तो ऐसे लोग को रिवीजन जल्दी से जल्दी शुरू करना चाहिए और एक प्लान्ड वे में रिवीजन करना चाहिए मेरे ख्याल से। क्योंकि जब आप, अगर आप प्लान्ड वे में रिवीजन नहीं करोगे तो कहीं ना कहीं आपके सब्जेक्ट से छूट जाएंगे। पोर्शन सब्जेक्ट के, हर सब्जेक्ट के कुछ ना कुछ पोर्शंस होंगे वो आपसे छूट जाएंगे और वो हो सकता है उनसे क्वेश्चंस आ जाए gate में तो आपसे नहीं बनेंगे और एक कॉन्फिडेंस भी नहीं मिलता है किसी भी सब्जेक्ट को अगर आप करते हो तो पूरी आ, आ, पूरी सब्जेक्ट ख़त्म करने और रिवाइज़ करने की सोचना चाहिए अपन को। तो सबसे पहले क्या करना, आ, जब भी आप रिवीजन कोई भी आपकी प्लान बनाते हो तो उसमें आ, अपने सब्जेक्ट्स को आ, तीन, तीन पार्ट या चार पार्ट में डिवाइड कर लो। Try to split the subject in three और फोर पार्ट। ओके, स्प्लिट कर दो सब्जेक्ट्स को तीन से चार पार्ट में। uh, जैसे फॉर एग्जांपल अगर थर्मोडायनेमिक्स की बात करें तो इन the thermodynamics case आप जैसे फर्स्ट लॉ को एक पार्ट रखो, फिर सेकेंड लॉ और इंट्रॉपी को दो पार्ट रखो, दूसरे पार्ट में रखो, फिर आप एवेबिलिटी और जो थर्ड लॉ या एवेबिलिटी से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं उनको और प्योर सब्सटेंस को मिला के तीसरे पार्ट में रखो और चौथे पार्ट में आप पावर प्लांट, रैंकाइन साइकिल ये सब रखो। तो इस टाइप से एक माइंड मेकअप करके हर सब्जेक्ट में अपने सब्जेक्ट्स को डिवाइड कर लीजिए। सिमिलर टाइप के चैप्टर सिमिलर पार्ट में रखने का कोशिश कीजिए और चैप्टर ऐसे रखें कि पहला पार्ट जैसे मान लो फर्स्ट लॉ है तो आ, हर सब्जेक्ट में ऐसे ही करके बना लो, है ना। बनाने के बाद आ, उनको लिख भी लिया करो, किसी एक कॉपी में बनाओ अच्छे से, एकदम दो घंटे टाइम दो, आ, दो घंटे में हो जाएगा ये सारा प्लानिंग हो जाएगी आपके पास। आपके पास बारह सब्जेक्ट्स हैं, बारह सब्जेक्ट्स में आ, आ, हर सब्जेक्ट में चार चार पार्ट में बांट लो और बांटने के बाद क्या करना है कि आ, उसको लिख लेना है कॉपी में। लिखने के बाद आप ये भी प्लान कीजिए कि अब जैसे आज सात आठ नवंबर, सात नवंबर आज हो गया, तो आगे के दस दिन की आपकी प्लानिंग क्या होगी या इस वीक की प्लानिंग आपकी क्या होनी चाहिए। तो आपका प्लान ये होना चाहिए कि जो मेन सब्जेक्ट्स आपके हैं, मेन मेन सब्जेक्ट्स हैं, उनकी उनकी रिवीजन पहले होनी चाहिए, जिससे ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनकी रिवीजन पहले करना है और उनको मल्टीपल टाइप्स टाइम्स रिवीजन करना है हम लोगों को। तो सबसे पहले उनको रिवीजन करना, क्योंकि एक बार अभी कर लोगे तो फिर बाद में फिर उसको रिपीट कर सकते हैं, तीन चार बार रिवीजन करना है एग्जामिनेशन से पहले उन सब्जेक्ट्स को। सबसे पहले उन्हीं से स्टार्ट करना, strength of material, SOM, fluid mechanics, production, mathematics, इन सब ये जो सब्जेक्ट्स हैं इनके इनकी रिवीजन बार बार आपको करनी चाहिए और स्टार्टिंग में इन्हीं का प्लान करो। तो आप क्या करना, जब भी रिवीजन आप प्लान बनाते हो तो मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग में आप पढ़ाई करते होगे, जैसे सुबह उठ के कुछ पढ़ाई करते होगे, फिर खाना पीना खा के नाश्ता वास्ता करके लंच करने के बाद हो सकता है बहुत लोग सो जाते होंगे, तो सो नहीं है ना, तीन महीने अच्छे से तैयारी करो, अभी तक तो सो ही रहे थे, अब अच्छे से कर लो। और उसमें मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग में ये जो छोटे छोटे पार्ट आपने बांटे हुए सब्जेक्ट के, तो उनको ट्राई कीजिए कि कवर अप करने का। जब तक जैसे मॉर्निंग में आप उठे तो एक पार्ट उठाया किसी भी सब्जेक्ट का, जैसे प्लान रहेगा, प्री प्लान्ड वे में रहना है सबको, तो आपका एक पार्ट उठाया आपने और उसको रिवाइज़ कर लिया। रिवाइज़ कैसे करेंगे, तो नोट्स जो आपने कहीं से भी अगर पढ़ाई किया होगा तो वो नोट्स खोल के एक बार नोट्स जल्दी से पढ़ लेना है। तीन चार चैप्टर के, मान लो एक पार्ट में तीन चार चैप्टर हैं, तो उन तीन चार चैप्टर के नोट्स को जल्दी से पढ़ा, फिर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो रिसेंट आए हुए हैं उन क्वेश्चंस को किया, फिर कुछ क्वेश्चंस आपने पहले भी बना के रखे होंगे कि भाई ये क्वेश्चन मुझे करना है, मैंने आपको क्लास लेते टाइम पे भी बहुत सारी चीज़ें बताई होंगी, तो आप क्या करो कि उन क्वेश्चंस को भी सॉल्व करने का प्रयास करो और ऐसे करके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करके हो गया, इतना काफ़ी है। और फार्मूले वगैरह एक बार लिख लिख के प्रैक्टिस कर लिए, तो ऐसे करके दो तीन घंटे दो तीन घंटे में आपका एक पार्ट जो भी आपने सब्जेक्ट में चार पार्ट में मान लो डिवाइड किया एक सब्जेक्ट को, तो ये पार्ट ख़त्म हो जाएगा। फिर आप नाश्ता पानी करके फिर आप आफ्टरनून सेशन जब आप बैठोगे पढ़ाई करने के लिए, उस टाइम पे किसी और पार्ट को उठा लो, किसी दूसरे सब्जेक्ट के पार्ट को उठा लो, फिर इवनिंग में किसी दूसरे पार्ट के सब्जेक्ट को उठा लो। मतलब आपको हर दिन तीन तीन यूनिट या तीन पार्ट आपको करने हैं हर अलग अलग सब्जेक्ट्स के, या सेम सब्जेक्ट के भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे करके आप <clears throat> आगे आने वाली पंद्रह दिन तक ऐसे करोगे तो आपको ऐसा लगने लगेगा पंद्रह दिन बाद कि बहुत सारे सब्जेक्ट्स आपके दोबारा पुनः रिवाइज़ हो चुके हैं। और पहली बार जब आप रिवीजन करोगे तो थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, तो टेंशन नहीं लेना है कि इतना टाइम लगेगा तो फिर कैसे होगा। जब आप पहली बार रिवीजन करते हो तो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, मान लो अगर चार पाँच घंटे लग रहे हैं तो दूसरी बार रिवीजन में दो घंटे में ही काम हो जाता है और तीसरी बार में एक घंटे में ही। तो इस टाइप का ध्यान रखना है और बहुत ज़्यादा फोकस के साथ नहीं करना है। जैसे थ्योरेटिकल चीज़ें जो हैं, मान लो जब आप नोट्स पढ़ रहे हो तो नोट्स ही पढ़ो। अब ऐसा नहीं कि नोट्स पढ़ रहे हैं फिर किताब भी खोलनी है रिवीजन के टाइम पे, फिर बुकलेट भी खोलनी है कहीं का, तो ऐसे फिर रिवीजन नहीं होगा। अगर आपने पहले किताब पढ़ा हुआ है ना कहीं, अगर आपने पहले किताब पढ़ा हुआ है तो आपके अंदर कहीं ना कहीं उस, उस वो बातें रहती हैं और वो भूलती नहीं है फिर। मतलब आप, आपके पास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जब आएगा तो आप कर लोगे, मुझे वो अंदर में आपके रहता है अगर किताब से क्वेश्चन आएगा तो। ऑल्दो अभी किताब पढ़ने का समय नहीं है, अब अपने नोट्स जो बनाए हैं उन नोट्स को ही पढ़ें, बार बार पढ़ें ताकि याद हो जाए, चीज़ें याद हो जाएं। फार्मूला आपके पास बिल्कुल टिप पे होनी चाहिए gate एग्जामिनेशन में। इसके अलावा अगर आप देखो तो टाइम ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा डिटेलिंग नहीं करनी है। हाँ, ऐसा हो सकता है कि जब आप नोट्स पढ़ रहे हो और कुछ चीज़ें बिल्कुल समझ नहीं आ रही है नोट्स में लिखी हुई, तब आप किताब का रेफरेंस ले सकते हो। बट ऐसे किताब मतलब ऐसे रिवीजन करते टाइम पे ऐसा नहीं करना है कि नोट्स भी खोलना है, फिर किताब भी पढ़ रहे हैं और फिर दूसरी बुकलेट भी पढ़ रहे हैं, तो ऐसे करोगे तो फिर एक, एक भी सब्जेक्ट आपका कंप्लीट नहीं होगा एक महीने में। तो ऐसे नहीं करना है। आराम देखो, होता क्या है ना कि आपके जो एग्ज़ाम हैं, जो gate एग्जामिनेशन है, उसमें 80% क्वेश्चंस जो है ना वो easy question, basic easy question आने वाले हैं, 80% क्वेश्चन, और ten to ten percent question आपके टफ आने वाले हैं, और दस, दस दस नंबर के क्वेश्चन आपके जो होंगे वो थोड़े से एवरेज टाइप के क्वेश्चन होंगे। 80 नंबर के क्वेश्चन एवरेज बेसिक और इजी क्वेश्चन रहते हैं, 80 मार्क्स के क्वेश्चन, और उन्हीं को आपको कर लेना है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो आपको टाइम भी उन्हें वैसे ही डिसाइड करना है कि 80% टाइम आपको बेसिक से रिलेटेड जो इजी क्वेश्चन होते हैं उन पे देना है, ना कि अजीबो अजीबो गरीब क्वेश्चन, ना जिसका ऐसे क्वेश्चन जिसका ना क्वेश्चन समझ में आ रहा है ना सोल्यूशन समझ में आ रहा है, तो ऐसे क्वेश्चन पे टाइम वेस्ट करने से मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है आपको। बट ये है कि बेसिक क्वेश्चन, बेसिक और इजी क्वेश्चन से रिलेटेड पूरी सिलेबस अगर आप कवर करके जाओगे और आपकी, तो आपका gate एग्जामिनेशन में अच्छा मार्क्स आ सकता है। तो मेरे ख्याल से 80% टाइम आपको बेसिक और इजी क्वेश्चन पे देनी चाहिए, 20% टाइम आप उन क्वेश्चंस पे दोगे जो क्वेश्चन टफ और थोड़े लेंदी टाइप के होते हैं, वो उन पे 20% टाइम सफिशियंट है। तो आप ना जब नोट्स रिवाइज़ करो, नोट्स रिवाइज़ करने के बाद जो भी पार्ट आप उठा रहे हो नोट्स रिवाइज़ करना है, नोट्स रिवाइज़ करने के बाद प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगाने हैं और छोटे मोटे जो 2-3 क्वेश्चन आपके नोट्स में कराए जाते हैं, जो भी टीचर आपको कराए गए होंगे या खुद से आपने किया होगा, वो सब क्वेश्चन को रिवाइज़ कर लेना है। और इतना करने के बाद आप उस, उस, उस पोर्शन को आप मान के चलिए कि एक बार आपका रिवाइज़ हो गया है। फिर ऐसे करते करते 10-15 दिन तक ये काम करते रहना है, है ना। उसके बाद फिर बीस पच्चीस दिन बाद एक बार पूरा आपका सिलेबस एक से इधर से लेके इधर तक आपका कंप्लीट रिवीजन हो जाएगा। और फिर उसके बाद इस प्रोसेस को फिर से कंटिन्यू करना है, क्योंकि बार बार मल्टीपल टाइम्स आपको रिवाइज़ करनी पड़ेगी gate एग्जामिनेशन में से जाने से पहले, तभी जाके वो जो फार्मूले हैं, जो क्वेश्चंस का तरीका है, जो पैटर्न है, वो आपके दिमाग में फिट हो जाएगा। इसके साथ साथ आप एक काम और कर सकते हो कि आप डाउनलोड कर लीजिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, पूरी क्वेश्चंस आप आईआईटी के साइट पे जाओगे तो आईआईटी के साइट पे आपको सारे क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। तो डाउनलोड कर लीजिए 2014 से लेके 2020 तक के क्वेश्चन। तो ये इसमें 18 सेट मिल जाएंगे आपको। जैसे 2014 में चार सेट हुआ, 15 में तीन, 16 में तीन, 17, 18, 19, 20 में दो दो सेट हुए हैं। तो ऐसे करके आप जोड़ोगे तो 18 सेट क्वेश्चंस हो जाएंगे। और कोशिश कीजिए कि हर सातवें दिन, हर संडे या जब भी आपको मन है, संडे ही है आपका, सब कुछ तो बंद ही है, आपका कॉलेज स्कूल सब बंद है, तो आप कोशिश कीजिए कि एक दिन बैठे और एक सेट, कोई भी एक सेट रैंडमली आप चिट से या अपने मन से उठा लो कि ये सेट आज मुझे करना है, और उनको कीजिए। उनको करने के बाद तीन घंटे तक बैठ के आराम से दो, कैलकुलेटर वगैरह, वही ऑनलाइन कैलकुलेटर वगैरह यूज़ कीजिए। कैलकुलेटर वगैरह यूज़ करने का सीखिए, ऑनलाइन कैलकुलेटर या मोबाइल में डाउनलोड करके भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऐसे करके एक टेस्ट दो तीन घंटे का, वही पुराने वाले पेपर ही दे दो। अगर आपको आप अगर आपको बहुत टेस्ट सीरीज ना, टेस्ट सीरीज़ में अगर मार्क्स कम आ रहे हैं और अंडर कॉन्फिडेंट हो जा रहे हो तो पुराने वाले पेपर दे दो, कोई समस्या नहीं है। टेस्ट सीरीज़ का मकसद यही है एक्यूरेसी इंप्रूव करना, तो आप पुराने वाले पेपर दे के काम चला सकते हो। तो आप पुराने वाले पेपर दे लो, उससे आपको पता ये चलेगा कि पूरा सिलेबस मेरा हुआ है कि नहीं हुआ है। तो ऐसे करके और थोड़े से जो भी सब्जेक्ट में एक आध चीज़ें जो छूटी रहती हैं बट फिर भी वो पेपर में आती हैं तो वो आपको दिख जाएगी। और दूसरी कि एक टेस्ट का अनुभव मिल जाएगा कि मतलब जैसे अभी सब्जेक्ट वाइज जब आप तैयारी करते हो, रिवीजन करते हो, पढ़ाई करते हो, तो आपको पता रहता है कि ये जो क्वेश्चन है वो इसी सब्जेक्ट का है या ये जो क्वेश्चन है वो इसी चैप्टर का है, तो आप इसी चैप्टर का फार्मूला लगाते हो। बट एक साथ जब सारे सब्जेक्ट आ जाते हैं ना एक ही पेपर में, तब दिमाग में वो लग, दौड़ने लगता है, वो लगता है कि हाँ यार क्या है ना कि अभी सोम का क्वेश्चन है, फिर थर्मो का आ जाएगा, फिर प्रोडक्शन, फिर इंडस्ट्रियल, ऐसे करके तो फिर वो दिमाग को ऐसा एक्सरसाइज करवाना है। तो ये अट्ठारह सेट जो हैं आपके पुराने वाले पेपर के, ये सेट डाउनलोड कीजिए, एक एक करके देना स्टार्ट कर दीजिए। लास्ट के लिए बचाना नहीं है, लास्ट के लिए और भी हैं, तो अभी ये लास्ट के लिए नहीं बचाना है, अभी से स्टार्ट कर दीजिए जितना हो सके। ये पूरा वाला सेट जो है ना, पूरा सेट तीन घंटे बैठ के अपने से कॉपी किताब लेके और बैठ के और शुरू करना है। ये टेस्ट दे लो, बहुत अच्छा कॉन्फिडेंट महसूस करोगे, क्योंकि इनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको पहले से आते रहेंगे, किए रहोगे तो कॉन्फिडेंट भी अच्छा रहेगा और पूरा सिलेबस आपका कवर हो जाएगा। अट्ठारह सेट अगर कोई बच्चा कर रहा है ना, इसका मतलब कि उसे पूरा सिलेबस का एक एक फार्मूला, एक एक चीज़ उसको याद है। तो आप इसको करने का प्रयास कीजिए और पॉजिटिव थिंकिंग के साथ काम होके बिल्कुल तैयारी एकदम जारी रखिए, गिव अप नहीं करना है। लास्ट तक जब तक आपका gate का एग्जामिनेशन हो नहीं जाता तब तक आपको तैयारी करते रहना है। वैकेंसीज आएंगी अगले साल, इस बार कम आई हैं तो अगले साल ज़्यादा आएंगी, क्योंकि ज़रूरत है पीएसयू में। और आपको उस टाइम पे बिल्कुल जब लोहा गर्म है उस टाइम पे पंच मारना है और सेलेक्ट होके अपने अपना नाम और अपने परिवार का नाम रोशन करना है। Thank you so much, thank you.